बिहार में नितीश कुमार के NDA छोड़ा RJD के साथ सरकार बनाने के बाद से राजिकी राजनीत में लगाताल परिवर्तन देखने को मिल रहा है बिहार समी करण को देखते हुए BJP केंद्र में भी बदलाफ करने के मूड में दिख रही है ऐसे में मीडिया में चर्चा है कि PM नरिंद मोदी को भगवान राम और खुद को उनका हनुमान बताने वाले सांसर चिराग पास्वान की तबस्या जल्द ही पूरी हो सकती है चिराग पास्वान को केंद्री मंत्री मंडल में शामिल करने को लेकर बाचीत फाइनल हो चुकी है धार्मिक मानेताओं के तहत भादो और पित्रपक्ष में कोई शुपकाम नहीं होता इसलिए संभवता वो अक्टूबर में शपत ले सकते हैं तो आई जानते हैं इस रिपोर्ट में कैसे समिकरण साधने में लगी हुई है बीजेपी चिराग पास्वान मोधी सरकार में बन सकते हैं मंत्री बीजेपी के शीश नेताओं के हवाले से मीडिया में चल रही रिपोर्ट के मताबिक दलित नेता दिवंगत राम बिलास पासवान के बेटे चिराग के साथ संपर्क में हैं ताकि उन्हें एंडिये में किया जा सके फिलहाल केंद्र में चिराग के विपक्षी और चाचा पशुपति कुमार पारस मंत्री हैं जाहिर तोर पर इस्थित का फाइदा उठा कर चिराग ने कड़ा रुक अक्तियार कर लिया है अधिकारिक सूत्रों ने कहा है हाना कि चिराग को मोधी काबिनेट में एक मंत्राले की पेशकर्ष की गई है लेकिन चिराग अपनी पार्टी के भविश है और 2025 के विधान सभा चिनावों में अपनी भूमिका के बारे में सुनेश्चित करना चाहते हैं जो की लोग सभा के बाद होगा क्या कहते हैं चिराग के करीबी नेता मीडिया में चिराक ये करीबी नेता के हवाले से लिखा गया है BJP ये समझ चुकी है कि बिहार में 40 लोकसभा की सीटें अकेले अपने दम पर नहीं जीत सकते इसके लिए एक रणनी तयार करनी होगी सहयोगियों को विश्वास में लेना होगा मद्दाताओं के समर्थन के लिए सैयोग्त अभियान करना होगा बिहार में BJP को क्यों चाहिए चिराक बतादें कि साल 2019 के लोकसभा चिनावों में चिराक की पार्टी को 8.0 प्रतीशत वोट मिले थे जबकि 2014 में उसका वोट प्रतीशत 4,5 था विधान सबा चिनाव में उसका वोट प्रतीशत काफी प्रभावशाली रहा है रिपोर्ट के अनुसार बिहार के 38 में से कम से कम 14 जिलों में पासवान मद्दाता प्रभावशाली है ऐसे में BJP के साथ आने माना जा रहा है कि BJP 15 लोकसभा सीट पर हावी हो सकती है विधान सबा में जदियू का नुकसान कर चुके है चिराग पासवान की पार्टी ने 2020 के बिहार विधान सबा चिनाव में 135 सीटों पर उम्मीदवार खड़े किये थे लेकिन सिर्फ बेगु सराय की मटिहानी सीट से राशकुमार सेंग चिनाव जीतने में सफर रहे जहां उन्होंने जदियू के बाहु बली उमीदवार बोगु सिंग को हराया लोजपा ने दरजन भर सीटों पर जदियू को नुकसान पहुँचाया था चिनाव के बाद सियासी गल्यारों में चर्चा थी कि जेडियू की 43 सीटों समेटने में सबसे हैं भूमी का चिराक की थी तो ये थी चराक पास्वान से जड़ी हमारी रिपोर्ट आपको रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर बताइए साथी पुरे मामले पर आप क्या कुछ कहना चाते हैं कमेंट सेक्शन पर लिखिए बागी देश दुनिया से जड़ी खबरों के लिए बने रही है जनसता के साथ धन्यवाद